वेल्कम फ्रेंज आज में लाई हूँ आप सभी के लिए एक नई रेसिपी जिसका नाम है इंस्टेंट अपम जो बच्चों के टीफीन के लिए बहुत ही पॉफेक्ट है यह एक साउच रेसिपी है जो आज कल के लोगों के द्वारा बहुत ही पसंद की जा रही है और यह रे अब इसे लोग फ्लेम पर हम भुनेंगे इसे ब्राउन होने तक हम भुनेंगे जैसा कि आप देखने है दोस्तों मुफली ब्राउन हो चुका है एंडा होने पर इसके चिल्के को हम अटा लेंगे और चटनी के लिए हमने अद्रक मेच मुफली और यह बिना चिल्के वाली चला लिया है अब इसे मिक्सर के जार में डालते हैं और यह हमने चार से पांच लशन की कल्या लिया है अब इसमें हम स्वादा नुसार नमा अब इसमें थोड़ा पानी एड़ करके इसे मच्छे से ग्राइंड करेंड कर लेते हैं अब इसे निकाल लेते हैं अब इसके तड़के के लिए हमने तेल कर लिया है अब इसमें हम हाफ टीजबुल राइ आड़ करते हैं इसमें आप करीपत्ता भी आड़ कर सकते हैं दो लाल मीच से मने तड़का दे दिया है अब यह हमारा चैटनी बनकर रैड़ी हो गया है चलिए प्रेंट्स अब अपम बनाते हैं तो अपम के लिए हमने चीनी नमा, सूजी और यह दही लिया है इन चार चीजों से अब हम अपम बनाएंगे तो सबसे पहले हमने दो कप सूजी हाफ टी स्पून नमा, गौन टी स्पून सूगर और एक कप दही लिया है अब इसमें हम हाफ कप पानी आट करेंगे पानी ग्राइंड करने के बार कम या जादा होने पर हम डाल सकते हैं अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे तो देख रहे हैं दोस्तों हमारी ये कंसिस्टेंसी बहुत ही पॉफेक्ट बनकर एड़ी हो गई है अब इसमें हम हाफ टेस्पूल इन्यो अइड करेंगे अब इसमें आप देख रहे हैंदोस्तों अब हमी इसे बनाने में देड़ी नहीं करनी है अब अब बनाने के लिए हमें ऑएल का उन्हीं करना है तो अब हम ग्या स़ाम करके एक पान रख देते हैं पैन गरम होने के बार फ्लेम को हम स्लो कर देंगे अब इसके बैटर को हम पैन पर स्प्रीट करेंगे और गैस का फ्लेम एकदम स्लो रहे है तो देखने हैं दोस्तों ये उपर कैसा बबल आनी लगा है अब इसे हमें दो से तीन मिनट तक स्लो फ्लेम पे ही छोड़ देना है हमने नॉन स्टिक पैन लिया है दोस्तों आप इसे नॉर्मल तबे पे भी इजली बना सकते हैं अपम को हमें एक ही साइट सेखना है तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों हमने दो से तीन मिनट तक अपम को सेख लिया है अब इसे किसी प्लेट में निकाल लेते हैं तो दोस्तों हर बार की तरह हमें बताना ना भूले कैसी लगी हमारी ये साउथ रेस्पी और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहें फिर मिलेंगे हमें एक नए रेस्पी के साथ तब तक अपना ख्याल रखिए स्वास्त रहें मस्त रहें और खाते रहें बाबाई